आज मैं बनाने वाली हूं आधराइस के तरह लंज की थाली जो की बहुत ही इंट्रेस्टिन होने वाली है इस थाली को बनाने के लिए मैं यहां पर जो जो रेस्पी बनाऊंगे इस तारे के सारे अमेजिंग है तो आप लोग पूरा वीडियो वाच करें और पसंद आये तो कर डायसे जल्दी से बनाना शुरू करता है जबसे पहरे यहां पर मैं सबची बना देते हुँ तो आज मैं बनाने वाली है आलू-पर्वल की सबची तो पर्वल को यहां की ते से कटकर लिया आप चाहे तो राउंड कट करके भी डाल सकते हैं आपको जैसा सेट मन हो आप डाल सकते हैं इस तरह से परवन को फ्राई कर लें जब यह अच्छी तरह से फ्राई हो जाए तो हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और आलू हमारा यहां पर बॉइल किया हुआ है आप चाहे तो कट करके भी डाल सकते हैं प्रीकिन बॉइल कर लेने से क्या होता है ने सबजी जल्दी बन जाते हैं ज्यादा टाइम नहीं लगता है और इस तेल में हम डाल देंगे एक चमन स्पंशोरन ताल शीरिनी और यह सूखी लाल मिर्चे भींस आप चाहे तो ग्रीन चिली भी डाल सकते हैं और इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे आज मैं इस सबजी को बनाऊंगे बीना प्याज ला सुनके यह काफी जादा टेस्टी बनता है बीना प्याज डाले हुए भी तो हम इसमें डाल देंगे टमाटर को कट करेंगे और यह कोरेंडर पाउडर अल्दी पाउडर रेट चिली पाउडर नमक कस्तुरी मेथी अल्दी जाएं सारे मसालों को आप अपने करड काउडरी में बना रहें और इसमें थोड़ा से पानी दाल के इसको अच्छे से मेक्स करना नहीं जले नहीं और इसे मिक्स करने के बाद हम इसे कवर कर देंगी इससे टमाटर जली के सॉस्ट हो जाए और इस सबजी के क्रेवी रेडी हो जाए तो इसलिए आप इसे धग के पकाएं आईए आप मसाले को हम चेक कर लेते हैं तो टमाटर को हमें हलका से प्रेस करते हुए और मेक्स कर देन अब इसमें डाले ये ब्लैक पॉपर पॉडर है और इस मसाले को हम मेक्स करेंगे जब मसाला अच्छी तरह से पक जाएगा तो हम इसमें डाल देंगे बॉइल के हुआ आलू और ये फरवल सभी को डाल के इसमें अच्छे से मेक्स करेंगे मसाला के साथ आप इसे एक से दो मिनट के लिए मेक्स करें देन हम इसमें डाल देंगे गरम मसाला और लेक्स अनाच और इसे लिधर हम ऑच्छे मेक्स करेंगे आप उसके भॉर्डिंग डाल सकते हैं आप चाहे तो पुरी के लिए डाल रेटी कर लेते हैं कि करा ही में दाले में तर्शोकति आसे डाल देजीरा यह ग्रीन चीली और करी पत्ता अप्जानल है आप चाहे तो नहीं भी डाल सकते हैं और यहें इसे में मिक्स करने के वाले हम डाल देंगे फुली हुई दाल को हम आधा गंटा के लिए पानी में बिगो के रख देया था जिसे अच्छी तरह से फूल गई है मुंग की दाल को फूलने में टाइम नहीं लगता है तो आप थोड़े दर पहले आप पानी में डाल गएक रखते और अचान के हम इसे रोस्ट कर लें तो आप इस दाल को अच्छे से मिक्स करें देन हम इसमें डाल देंगे आधा क्लास के तरिक पानी और इसे धक के तो आईए मैं यहां पर चक्कर के दिखाते हूं कि हमारा डाल कितना जगा सॉफ्ट है अभी तो आप इसे ठंडा करके पीस लें आईए अब डाल पूरी को चान लेते हैं सब्जी हमारा रेडी है तो आद्रा में हम लोग बनाते हैं पूरी सब्जी और चावल की खीर और आम तो यहां पर सब्जी भी रेडी है तो आया लास्ट में सर्फ करके दिखाते हूं यह सब्जी बहुत ही टेस्टी बना है तो आप इसे ऐसे भी नॉर्मल पूरी के साथ खास होते हैं अब तो बहुत टेस्टी लगेगा खाने में अप इस तरह से आप एक बर सब्जी चरूर बना के देखें यह बहुत ही सिंपल एड एजी है और खाने में तो बहुत ही अमेजी है यह हमारा आद्रा आज्टी खाली रेडी है तो अब भी अपने घर में बनाएगें बहुत बढ़ेगाई